नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जनवरी फरवरी में रीट पर वीचार रीट बढ़ती 2019 जनवरी फरतम सप्ता में होगी 21 हजार पदो पर होगी सिक्षक बढ़ती बुदुवार तक जारी होगा नया विक्यापन पांच अक्टूंबर 2019 की बड़ी ख़बर दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप से छोटी सी रिक्वेस्ट करना जाऊंगा मेरे दुआरा जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक जुरूर करना तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पुरी खबर जी हां दोस्तों अब जनवरी फर्वरी में रीट पर वीचार जेपुर में कल होगी बेटक अधी सूचना जारी करने पर हो सकता है निर्णे अजमीर परदेश में अध्यापक बढ़ती एक पातरता परिक्सार रीट का आयोजन अब अगले साल जनवरी अत्वा फर्वरी में किया जा सकता है मादेमिक सिक्ष्या बोर्ड को इस सम्मंद में तयार रेने के निर्देश दिये गए है रीट को लेकर बुदुवार को जेपुर मे उच इस्तरिय बैटक होगी बैटक में रीट की एदिसूचना जारी करने पर अंतिम निर्दे लिया जा सकता है बोर्ड ने रीट इसी साल दिसुम्बर में लेने की तयारी कर ली थी लेकिन राजे सरकार की ओर से इसपैस्ट निर्देश नहीं मिलने की वज़े से तयारी ध दरी रह गही अब सरकार ने नए सीरे से रीट पर करिया सुरू करने का निर्दे लिया है जानकारी के अनुस्वार बुद्वार को होने वाली बैटक में रीट पर सकारातमंग निर्दे लिया जा सकता है अधिसूचना जारी होने तक प्रदेश में कितने पदो पर नियुक और साथ ही इसकी जो अधिसूचना है इसकी बुदुवार को मिटिंग है और मिटिंग के साथ ही इसका नया विग्यापन है वो जारी भी कर दिया जाएगा दोस्तों देख लेते हैं कि मादेमिक शिक्षा बोर्ड के जो अध्यक्स है उन्होंने कहा है रीट अगले साल जनवरी अत्वा फरवरी के फरतम सप्ता में आयुजित की जा सकती है रीट को लेकर एक मैत्वपोन उच इस तरिये बैटक बुदुवार को जेपुर में होनी है इसमें अंतिम निरने लिया जा सकता है प्रोपेसर बियल चोधरी अध्यक्स मादेमिक राजस्तान अजमेर दोस्तो बिल्कुल ओथेंटिक राजस्तान पत्रेगा की अजमेर की खबर है पिछले साल फरवरी में हुई थी परिक्सा तो दोस्तो जल्दी इसका विग्यापन है वो जारी किया जाएगा ये भड़ती परिक्ष्या 21,000 पदो के लिए की जाएगी तो वीडियो की मादम से आपको सबसे पहले सुझित किया जाएगा मेरे दुआरा बताई जानकारी से अगर आप संतूष्ट हैं तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जैहिन जै भारत